दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का सोशल मीडिया की ट्रेंडिंग खबरें। और भाई आज आपको तीन बीजेपी के संस्कारी लौंडों से मिलवाने वाला हूं। सबसे पहला लौंडा है बृजभूषण शरण सिंह। खबर निकल के सामने ये आई कि बृजभूषण शरण सिंह का क्लोज एड संजय सिंह जो है फेडरेशन का चीफ बन चुका है। इसके बाद रेसलर्स के जो रिएक्शन से निकलकर सामने आए, सबसे पहले साक्षी मलिक, इन्होंने तो ये बोल दिया कि ये रेसलिंग से संन्यास ले रही है, which is a very big thing. छोटी मोटी बात ये नहीं है। ये वही साक्षी मलिक है जिनके जीतने पे क्या क्या रिएक्शंस आए थे, एक बार आपको बताता हूं। नरेंद्र modi ने भी ट्वीट किया था, उसके बाद अमिताभ बच्चन ने ट्वीट किया था, सचिन तेंदुलकर ने ट्वीट किया था। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज जब वही साक्षी मलिक रेसलिंग से संन्यास ले रही हैं तो किसी के मुंह से भी एक शब्द नहीं निकल रहा है। ये है छप्पन इंच वाले श्री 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 चचा। उसके आगे एक और रिएक्शन निकल कर आया बजरंग पुनिया का, जहां पर बजरंग पुनिया ने अपना सम्मान जो है पद्मश्री वो वापस modi जी को लौटाने के लिए पहुंचे। और ये एक अकेला जो है सब पे भारी की बातें करी जाती है, एक अकेला जो है इसकी हवा निकल गई पूरी तरीके से और मिलने भी बाहर नहीं आए ये बजरंग पुनिया से, बाहर ही उनको रोक लिया गया, उनके सम्मान को हमने देखा कि सड़क पे पड़ा हुआ था। अब ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, लेकिन बीजेपी आरएसएस के लोगों को क्या समझा रहे हो भाई? इन लोगों की वर्जिश, इन लोगों की एथलेटिक्स क्या होती है आपको दिखाना चाहता हूं। एडिटर साहब जरा दिखाओ स्क्रीन के ऊपर। भाई इस पोकीमॉन के गेम को ये लोग एथलेटिक्स बोलते हैं, इसको ये लोग वर्कआउट बोलते हैं, ये बंदर नाच को ये लोग कहते हैं कि इन्होंने बहुत वर्जिश कर ली है, ये एथलेटिक्स में आ चुके हैं। इनके लिए पद्मश्री वदमश्री कुछ नहीं है, ये रोज एक दूसरे को पादमश्री देने का काम करते हैं। इस टाइप के घटिया मानसिकता वाले लोग हैं, इनको क्या फर्क पड़ रहा है। लेकिन रिएक्शन सबको निकल करके देना है। रिएक्शन में बात बोली जा रही है कि भाई जब यहां पर सम्मान लौटा दिया गया है तो सम्मान के साथ जो पैसे मिले थे उसको क्यों नहीं लौटाया गया है। आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले आपको दिखाना चाहता हूं, साक्षी मलिक, इनको कहा जा रहा है कि इनाम मिला था दस करोड़ रुपए का, बजरंग पुनिया को मिले थे छह करोड़, विनेश फोगाट को मिले थे पांच करोड़, नौकरी मिली थी, रेलवे के अधिकारी बनाया गया था, सैलरी मिलती है इनको एक लाख पर मंथ की सैलरी मिलती है। अब यार इन लोगों को कौन समझाए। अब मैं आपको सिंपल से एग्जांपल के साथ समझाना चाहता हूं कि आखिरकार अपना सम्मान लौटाना कितनी बड़ी बात होती है। देखो यार, मैं एक छोटा सा कंटेंट क्रिएटर हूं, इन लोगों के सामने तो लिटरली कुछ भी नहीं हूं, लेकिन मैंने इस चैनल के ऊपर बहुत ज्यादा मेहनत करी है और उसके रिटर्न में, उसके एवज में मेरे को यूट्यूब ने ये मेरे को गोल्डन बटन दिया है, जो कि मेरे लिए एक सम्मान जैसा ही है। हाँ, यूट्यूब मुझे पैसे भी देता है, लेकिन ये गोल्डन बटन मेरे लिए उन पैसों से कहीं ज्यादा है। जब भी कोई मेरे घर आता है तो वो मेरे बैंक में पैसे नहीं देखता, बल्कि दीवार पे लटके हुए उस गोल्डन बटन को देखता है और इसी की वजह से मुझे काफी ज्यादा रिस्पेक्ट भी मिलती है। अगर ये गोल्डन बटन लौटाना पड़ जाए ना किसी को, तो सच में मेरी आंखों से आंसू आ जाएंगे, पूरी तरीके से दिल टूट जाएगा। सोचो अगर मेरा इतना अटैचमेंट हो सकता है इस गोल्डन बटन को लेकर, तो आखिरकार इन एथलीट्स का कितना अटैचमेंट होगा अपने सम्मान को लेकर। कितनी बड़ी बात है इनके लिए अपने सम्मान को ऐसे वापस लौटाना या फिर रेसलिंग से संन्यास ले लेना। सोचो यार एक बार को कि अगर आप एक रेगुलर जिम गोअर भी हो या फिर अगर आप गाना गाते हो और आपको कोई कह दे कि आपको जिम हमेशा के लिए छोड़ना है, गाना हमेशा के लिए छोड़ना है, या फिर डांस या मूवीज देखना हमेशा के लिए छोड़ना है, तो आपको कितना ज्यादा बुरा लगेगा। एक एथलीट की लाइफ में इससे भी कई ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका स्पोर्ट, और जब वो स्पोर्ट को त्याग देता है तो इसके पीछे सच में कोई ना कोई बहुत बड़ा रीजन होता है, सिर्फ कहानियों के ऊपर बेस्ड नहीं होती सब चीजें। तो इसलिए यार ये बात बोलना कि इन्होंने इनाम वापस लौटा दिया है लेकिन पैसे अपने पास रख लिए, भाई इनाम ही सबसे बड़ी चीज होती है। और कौन कह रहा है पैसे की बात कहां से आ रही है? ये लोगों ने हमारे देश के लिए मेडल्स जीते हैं और वो मेडल्स, वो जीत जो है आज क्या आज से सौ साल बाद तक भी रिकॉर्ड्स के अंदर पड़ी रहेगी इन लोगों की वजह से। असली विश्वगुरु अगर मुझसे कोई पूछे ना तो इनके जैसे लोग होते हैं, हवा हवाईबाज लोग नहीं। अब ये तो थे बीजेपी के संस्कारी लौंडा नंबर वन। अब जरा आगे बढ़ना चाहता हूं, संस्कारी लौंडा नंबर टू से आपको मिलवाना चाहता हूं। Vivek Bindra के बारे में यहां पर मैं बात कर रहा हूं। वैसे ही sandeepmaheshwari ने इनकी काफी लंका लगा रखी है, लेकिन उसके बीच में एक और बहुत बड़ी न्यूज निकलकर सामने, अपने स्क्रीन पर इसको देखिए। मोटिवेशनल स्पीकर Vivek Bindra के खिलाफ केस दर्ज। बिंद्रा के खिलाफ पत्नी से मारपीट करने का मुकदमा दर्ज हुआ है। 6 दिसंबर 2023 को उन्होंने यानिका से शादी करी और 14 दिसंबर को उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया। नोएडा पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। 6 दिसंबर को शादी हुई और 14 दिसंबर को मामला भी दर्ज हो गया। भाई इससे ज्यादा एग्रेसिव पति मैंने नहीं देखा होगा आज तक। मतलब यार हमने बहुत बार सुना है कि शादी के अंदर पति बहुत बार एग्रेसिव हो जाते हैं और बहुत बार इस तरीके के केसेस भी सामने आते हैं, लेकिन भाई शादी के दो दिन के अंदर ही शुरू हो गया, मतलब कहां गई सारी मोटिवेशन की बातें। इसी से जुड़ा हुआ एक वीडियो भी सामने निकल कर आया जो कि आपकी स्क्रीन पर इस टाइम पर चल रहा होगा। यहां पर Vivek Bindra जो है अपनी वाइफ को मनाने की या फिर वापस लेकर आने की कोशिश कर रहा है। इसका मतलब साफ ये है कि कुछ लड़ाई भिड़ाई यहां पर डेफिनेटली हुई होगी, लेकिन Vivek Bindra की वाइफ ने अपनी लिटरली चोटों के निशान यहां पर दिखाए हैं, उसके बाद ये मुकदमा दर्ज किया गया। मुकदमा यहां पर डेफिनेटली इजीली दर्ज नहीं होने वाला था, क्योंकि ये आदमी भी जो है, आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, ये modi जी का बहुत बड़ा भक्त है। अपनी स्क्रीन पर देखिए, जब तीन महीने पहले modi जी का जन्मदिन था तो इसने modi जी को ग्राफिक बना करके बधाइयां दी थी। एमएसएमई सेक्टर को सशक्त करने का अर्थ पूरे समाज को सशक्त करना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी को जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं, आप दीर्घायु एवं यशस्वी हो। इसके अलावा आपको दिखाना चाहता हूं, ये आदमी जो है मनोज तिवारी के साथ हलवा मेकिंग प्रोसेस भी कर रहा था या फिर पता नहीं क्या बना रहा है, गॉड नोज। लेकिन हालात ऐसे हो गए कि इस टाइम पर भगवान ने इसको गधा बना कर रख दिया है। एक और आपको तस्वीर दिखाना चाहता हूं, ये आदमी जो है ये गिरिराज सिंह के साथ बैठा हुआ है, उनको इंटरव्यू वगैरह करने का काम कर रहा है। एक और अपनी स्क्रीन पर देखिए भाई, ये धीरेन्द्र शास्त्री के साथ भी खड़ा हुआ है, उनके झप्पी पाके खड़ा हुआ है। क्या है यार धीरेन्द्र शास्त्री जी, मतलब पहले से बता देते ना कि इनके ऊपर एक मुकदमा दर्ज होने वाला है, क्यों नहीं बताया पहले से? आप तो सारा फ्यूचर देख लेते हो ना पर्चियां निकाल निकाल के। इसके अलावा एक और फोटो देखिए, मनोज मुंतशिर के साथ भी खड़ा हुआ है। और आखिरकार ये वाली फोटो देखो, पीयूष गोयल के साथ ये खड़े हुए हैं, पता नहीं कोई अवार्ड लिया दिया जा रहा है, I don't know what it is, लेकिन पीयूष गोयल से मिला है, modi जी को विश कर रहा है, तो डेफिनेटली कांग्रेस का तो बंदा होगा नहीं, ना ही आम आदमी पार्टी का होगा।
साफ दिख रहा है बीजेपी का बंदा है ये। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि अभी तक तो हम देख रहे थे कि बीजेपी के लोग मुसलमानों से इतनी ज्यादा नफरत करते हैं, लेकिन आखिरकार महिलाओं से इतनी ज्यादा नफरत क्यों करी जा रही है। अब थोड़े दिन पहले से sandeepmaheshwari Vivek Bindra के पीछे पड़े हुए हैं, काफी तगड़ी Vivek Bindra को हेट भी मिल रही है इस चक्कर में, काफी उनको स्कैमस्टर वगैरह भी बुलाया जा रहा है। इसके बीच में Vivek Bindra को एक ही एडवाइस देना चाहूंगा, उनकी अपनी एक वीडियो है how to control your mind and emotions, Bhagavad Gita. Jail में बैठे बैठे जब बोर हो रहे हो तो इसी वीडियो को देख लेना भैया। सो अब आगे बढ़ना चाहूंगा और आपको मिलवाना चाहूंगा बीजेपी के संस्कारी लौंडे नंबर थ्री से। मैं बात कर रहा हूं यहां पर Elvish yadav के बारे में। रिसेंटली Elvish yadav से भी जुड़ी हुई काफी कंट्रोवर्सी सामने है। एल्विश भाई आखिरकार कंट्रोवर्सी में घिरे चले जा रहे हैं सपोले वाली कंट्रोवर्सी के बाद। अब ये पता चला कि ये वैष्णो देवी गए थे और वैष्णो देवी जब ये बाहर निकले दर्शन करके तो किसी रिपोर्टर ने इनसे सवाल जवाब पूछे और नॉर्मली सवाल पूछा, जिसकी एक वीडियो भी आगे चल के आपको दिखाऊंगा। लेकिन एल्विश भाई उस पर काफी ज्यादा नाराज हो गए। इनफैक्ट एल्विश के एक दोस्त ने मीडिया कर्मी के साथ धक्का मुक्की करने का भी काम किया और Elvish yadav जो है वो पतली गली से निकल लिए। जी हाँ, हिंदू हृदय सम्राट Elvish yadav जो किसी से नहीं डरते, वो एकदम से साइड हो लिए। जरा एक बार वीडियो देखिए।
देवी के दरबार में आए हो, क्या कुछ कहना चाहोगे? माता दी ये सब मत करो। नहीं, नहीं, सही है। कैसा लगा सर? कट सर। अरे यार भाई, भाई ये क्या कर रहे हो? भाई क्या कर रहे हो? भाई लोगों लेके यार बदतमीजी कर रहे हो आप मीडिया के साथ, क्या, क्या कर रहे हो यार? आप तो ठीक है, क्या हो आप मीडिया पे आप?
अब इस वीडियो का थोड़ा सा और भी आपको डिटेल देना चाहूंगा। ये जो रिपोर्टर है इससे झड़प तो यहां पर हुई है, लेकिन उसके बाद एक और वीडियो सामने निकल कर आया इसी रिपोर्टर का, जहां पर इसने बताया कि सारे मामले का सेटलमेंट भी हो चुका है, मतलब ऐसा नहीं कि मामला अभी भी पेंडिंग है। लेकिन प्रॉब्लम यहां पर यह कि एल्विश भाई ने सिंपल सा सवाल पूछने पर इतना ज्यादा नाराजगी क्यों दिखाई? भाई मंदिर आके कैसा लग रहा है बता देते सिंपल, आप तो हिंदू हृदय सम्राट हो, गाड़ी के पीछे भी हिंदू लिखा है आपकी। ये तीन खबरें शुरुआत में दिखा के मॉरल ऑफ द स्टोरी सिर्फ आपको यही बताना चाहता था कि भगवान का नाम लेने से या फिर जय श्री राम जोर से बोलने से कुछ नहीं होता। फर्क तब पड़ता है जब आप भगवान के बताए हुए रास्ते पर चलो। भगवान ने अगर कहा है कि लोगों के साथ अच्छा करो तो अच्छा ही करना चाहिए लोगों के साथ। अगर भगवान ने कहा है कि विनम्रता से पेश आओ, पेशेंस रखो अपने अंदर, जैसे कि श्री राम ने रखी थी, तो भैया वही आपको करना चाहिए। सिर्फ तेज तेज जय श्री राम बोलने से, डीजे पे जय श्री राम के गाने चलाने से या फिर मुसलमानों को गाली देने से आप असली हिंदू नहीं बन जाते। इसी साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और ऐसा लग रहा है कि भाई आज का दिन जो है वो यूट्यूबर्स के लफड़े का ही दिन है। एक और यूट्यूबर है जिनका इस टाइम पर काफी लफड़ा हो चुका है, Kamiya jani की यहां पर मैं बात कर रहा हूं। कर्ली टेल्स नाम से इनका एक चैनल है काफी ज्यादा फेमस। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो ये फोटो देखो अपनी स्क्रीन के ऊपर, यही मैडम है जिन्होंने राहुल गांधी का भारत जोड़ो यात्रा के टाइम पर इंटरव्यू लिया था और काफी फेमस भी वो इंटरव्यू हुआ था।
इनका एक काफी बड़ा यूट्यूब चैनल है और अब बीजेपी ये कह रही है कि इनको अरेस्ट कर लिया जाए। मतलब बीजेपी का बस चले भैया, हर किसी को अरेस्ट करा दो उठा के। मैटर यहां पर यह है कि बीजेपी पार्टी की ओडिशा डिवीजन ये कह रहा है कि भाई कर्ली टेल्स जो हैं ये बीफ को प्रमोट करती हैं और ये रिसेंटली जगन्नाथ टेम्पल गई थी और इसलिए इनको यहां पर अरेस्ट कर लिया जाए। एक स्क्रीनशॉट शेयर किया जा रहा है बार बार कर्ली टेल्स का, जहां पर इन्होंने कभी अपनी पुरानी किसी वीडियो में बीफ खाने का काम किया होगा और अब ये बीजेडी के एक नेता के साथ जगन्नाथ टेम्पल गई हैं, जिसकी फोटो भी आपकी स्क्रीन पर आपको इस टाइम पर नजर आ रही होगी। तो बीजेपी के लोग अब ये कह रहे हैं कि अगर पहले आप बीफ खा चुके हो तो अब आप मंदिर में नहीं जा सकते। लेकिन फेब 2023 से आपको एक आर्टिकल निकाल के दिखाना चाहता हूं, बीजेपी के अपने एक बड़े नेता, उन्होंने क्या कहा था एक बार देख लीजिए। I eat beef, lifestyle in Meghalaya, no one can stop it, state BJP chief. ये बात इन्होंने फरवरी 2023 में ही बोली थी, ज्यादा पुरानी बात नहीं। इनफैक्ट बीजेपी काफी बार नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में जाकर ये कह चुकी है कि उनको बीफ से कोई भी दिक्कत नहीं है। इनफैक्ट साउथ के भी कुछ जगहों पर इस तरीके की बातें बोली जाती है, लेकिन यहां पर कहा जा रहा है कि भैया कर्ली टेल्स को अरेस्ट कर लो क्योंकि ये बीफ को प्रमोट करती है और अब ये जगन्नाथ मंदिर जाती है। चलो मान लिया कि आप गाय की पूजा करते हो, गाय को भगवान मानते हो और मानना भी चाहिए कि उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन भैया कम से कम अपना स्टांस जो है वो एक तो रखो। नॉर्थ ईस्ट में जाकर आप कहते हो काव जो है वो यमी है और नॉर्थ में आकर आप कहते हो काव जो है वो मम्मी है। इसी के साथ कुछ लोग ये भी सोच रहे हैं कि भाई Kamiya jani जो है ये राहुल गांधी की सपोर्टर है, फलाना है ढिमका है, लेकिन इनके चैनल पे एक वीडियो डल रखी है जिसमें नरेंद्र मोदी स्वयं है। आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाऊंगा स्क्रीनशॉट, जहां पर इन्होंने एक सीरीज ऑफ वीडियोस बनाई थी धरोहर भारत की नाम से। इसमें एक वीडियो जो है उसमें मोदी जी स्वयं आपको नजर आएंगे, Kamiya Jani in a cultural documentary featuring PM Narendra Modi. Screenshot आपके सामने है। और बताओ यार, नरेंद्र मोदी की पब्लिसिटी करने वाले लोगों के साथ अगर इस तरीके से कर रही है बीजेपी तो बाकी के लोगों तो भूल ही जाओ। इसी साथ कुछ इंटरनेशनल खबरों के बारे में बात करना चाहूंगा। सबसे पहले अपनी स्क्रीन पर इसको देखिए। विश्व में मोदी जी का काफी तगड़ा डंका बज रहा है, भाई साहब बहुत तेज तेज बज रहा है। अपनी स्क्रीन पर देखिए, India total debt rises to 205 lakh crore in quarter two, यानी कि हमारे देश के ऊपर जो कर्ज है वो 205 लाख करोड़ से भी ज्यादा बढ़ चुका है। इनफैक्ट आईएमएफ ने इस चीज के ऊपर चेतावनी भी दी है इंडिया को कि भाई आपका कर्ज काफी ज्यादा बढ़ चुका है, ये अभी तक का सबसे ज्यादा है। ऑल thanks to Vishwaguru and his डंको। अब इस खबर के बाद मुझे सबसे पहले स्मृति ईरानी और निर्मला सीतारमन की शक्लें याद आ रही हैं। उन्होंने कहा था कि नरेंद्र मोदी सबसे अच्छे इकोनॉमिस्ट हैं, ऐसे इकोनॉमिस्ट जिनके हाथ में आप लाखों करोड़ों रुपए दे दो वो उनको दो मिनट में आग लगा देंगे। इसी के साथ एक और खबर आपसे शेयर करना चाहता हूं। पहले न्यूज थी कि 26 जनवरी पे जो बाइडन आने वाले हमारे देश में एज ए चीफ गेस्ट, लेकिन उसके बाद उनका प्रोग्राम तो कैंसिल हो गया, वहां पर तो डंके पूरी तरीके से बजी गए। लेकिन अब न्यूज ये निकलकर सामने आई कवर अप करने के लिए कि इमैनुअल मैक्रॉन आने वाले हैं एज ए चीफ गेस्ट 26 जनवरी को, और इसके ऊपर काफी तगड़ा इवेंट यहां पर किया जाएगा। इमैनुअल मैक्रॉन को इनवाइट किया गया और, और उन्होंने Twitter के ऊपर एक्नॉलेज करके ये भी बताया कि हाँ भाई मैं यहां पर आने ही वाला हूं। चलो भाई फाइनली किसी ने तो यहां पर मोदी जी के डंके को बचाने का काम किया।
नहीं तो जो बाइडेन ने तो पूरा डंका फाड़ के रख दिया था। इसी के साथ जाते जाते एक और मजेदार खबर आपको दिखाना चाहता हूं। खबर तो मध्य प्रदेश की है, लेकिन इंटरनेशनल खबर से कम नहीं है। मध्य प्रदेश के नए नवेले सीएम का एक स्टेटमेंट सुनिए जरा अपनी स्क्रीन के ऊपर। We will prove prime meridian runs through Ujjain and change world time, new MP CM. MP के नए नवेले सीएम मोहन यादव जी ने कहा है कि हम ये प्रूव करके दिखा देंगे कि ये जो प्राइम मेरिडियन की लाइन होती है, यानी कि वो लाइन लॉन्गिट्यूड की वो चीज जिससे वर्ल्ड का टाइम कैलकुलेट किया जाता है, वो एमपी से होकर निकलती है और उसके बाद जो है पूरे वर्ल्ड का टाइम हम चेंज करके रख देंगे। भाई इतने बड़े बड़े सपने तो मोदी जी ने तक नहीं दिखाए। ये भाई मोहन यादव है, ये पीएम बनेंगे अब सीधा। अब आपका इसके ऊपर क्या रिएक्शन है, साथ ही इन सारी खबरों के ऊपर आपका क्या रिएक्शन है, नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी भड़ास को पूरी तरीके से निकाल डालो। साथ ही डंकी का रिव्यू बनाकर मैंने अपने बॉलीवुड के चैनल पे डाला है, अगर आपने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर तुरंत उसको देखें। मुझे काफी अच्छी लगी है मूवी और डिटेल में इसका रिव्यू मैंने चैनल पे अपने समझाया हुआ है दूसरे वाले, तो अगर आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट हो डंकी के अंदर तो देख लेना उस वीडियो को, उसके बाद डिसाइड कर लेना कि आपको पिक्चर देखनी है नहीं देखनी। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैं आपसे मुलाकात करूंगा इस चैनल के अगले वीडियो में।